अबासन और शहरी कार्य मंत्राले द्वारा ग्लूबल हाउसिटिक्नॉलची चैलेंज इंडिया जी एच्टीसी इंडिया का आयोजन किया गया साथियों जी एच्टीसी इंडिया एक ऐसा प्रेटों है जिसके जरिये भारत का कंस्रक्शन सेक्टर इको सिस्टम इंटरनेशनल लेवल का बन सकता इस चैलेंज का उदेश्य देश में आवास निर्मान के क्षेत्र में तेजी लाने के लिए विश्व में उपलब्ध नवीनितम एवं तीवर निर्मान तक्रीकों को पहचान कर मुख्य धारा में लाना है ताकि देश में आवास निर्मान क्षेत्र के बरतमान एको सिस्टम को सुद्रुण किया जा सके जी एच्टीसी इंडिया के तीन घटक हैं कंस्ट्रॉक्शन टेक्नोलोजी इंडिया एक्स्पो कम कॉंफरेंस विश्व भर की प्रूवन डिमांस्ट्रिबल टेक्नोलोजीज की पहचान करना और आशा इंडिया के माध्यम से भविश्य की प्रद्योगिकियों और समाधानों को बढ़ावा देना माननिय प्रधानमंत्री जी द्वारा वर्ष 2019-20 को कंस्ट्रॉक्शन टेक्नोलोजी येर के रूप में घुशित किया गया था इस क्रम में विश्व भर की 54 प्रूवन इनुवेटिव कंस्ट्रॉक्शन टेक्नोलोज प्रजीज की पहचान कर इनहें 6 व्यापक श्वेणियों में बाटा गया इनमें से उत्कुष्ट तकनीकों का चैन कर 6 शहरों से अलग-अलग तकनीकों की उप्योग से लाइट हाउस प्रॉजेक्ट्स का निर्मान किया जा रहा है इन प्रॉजेक्ट्स में प्रत्येक जग प्रॉजेक्ट्स कॉंक्रीट कंस्रॉक्ष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् लखनव। ये प्रोजेक्ट्स पारंपरिक निर्मान तकनीक के तुलना में नभीनतम तकनीकों से उच्च गुणवत्ता, किफायती और परियावरणिया मानकों के अनुरूप निर्मान का प्रदर्शन करेंगे। इन लाइट हाउस प्रॉजेक्ट्स का सभी हित धारकों के लिए लाइव प्रयोग शाला के रूप में प्रतर्शन, जानकारी, अनुसंधान एवं रेप्लिकेशन हेतु व्याफक प्रचार प्रसार किया जाएगा। जैसे कारिय किये जाएगे। इन नवीनितम तक्नीकों के उप्योग से न सिर्फ प्रधान मंत्री आवास योजना शहरी के अंतरगत आधुनिक, आपदा रोधी और परियावरन के अनुकूल आवासों का निर्मान तीब्र गती से होगा। अपितू, देश में आवास निर्मान के एक शेत्र में एक पैराडाइम शिफ्ट आएगा। ये प्रध्योगी की परिवर्तन 21 सदी के लाई और आत्म निर्भर भारत के निर्मान को गती प्रदान करेगा। अब प्रस्तुत है GSTC इंडिया के तहट चैनित विश्व भर के नवीन तम निर्मान टेक्नॉलजी के संकलन पर आधारित एक फिल्म। वाननीय प्रधान मंत्री जी की प्रेरोना से विश्व स्तर पर उपलब्ध नवीन एवं वैकल्पिक निर्मान तकनीकों की पहचान कर इन्हें देश की मुख्य धारा में लाने के लिए GSTC इंडिया आयोजित किया गया। इस चैलेंज के तहट तकनीकी समीक्षा के बाद चववन नवीनितम, लागत प्रभावी, परियावरन अनुकूल, आपदा प्रती रोधी एवं तीवर निर्मान तकनीकों का चैन कर छे व्यापक्ष्वेणियों में विभाजित किया गया है। अग्रियों, प्रक्रियाओं एवं तकनीकों के बारे में जानकारी मिलेगी। इसके व्यापक उपियोग से देश में भावी निर्मान कारियों में बेहतर गुणवत्ता और गतिभीव मिलेगी। इसके पाथन सामकरी का एक उस्तक के रूप में विमोचन किया जा रहा है। आत्म निर्भर भारत की और प्रयासों को नई गति देगा। माननिय प्रधान मंत्री जी से साधर अनुरोध है कि वे नवीनतम निर्मान तक्नीकों का संकलन का बटन दावा कर विमोचन करने के किर्पा करें। माननिय प्रधान मंत्री जी से साधर अनुरोध है कि वे नवरीती पर पुस्तक की प्रती का बटन दबा कर विमोचन करने के किर्पा करें। बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी से साधर आगरे है कि वे जी स्टी सी इंडिया के तहत आशा इंडिया के चैनित विजिताओं की घोशना बटन दबा कर एक लगू फिल्म के माध्यम से करने की किर्पा करें। जी एच्टी सी इंडिया के घटक आशा इंडिया के अंतरगत देश की युवा मेधा, इनुवेटर्स, स्टार्टप्स, शोध करताओं और उद्यमियों को इनुवेटिव निर्मान सामग्रियों, प्रक्रियाओं, तकनीकों और समाधानों को बढ़ावा देने के लिए उन जी इंक्यूबेशन और एक्सेलरेशन सपोर्ट से मार्केट रेडी किया जा रहा है, ताकि निकट भविश में इन तकनीकों का उप्योग हो सके, इसके तहत प्राप्त असी आवेदनों में से मुल्यांकन के बाद प्रतिष्ठित IITS CSIR लैब में इंक्यूबेशन सपोर्ट से सम्मानत किया जा रहा है, जो इस प्रकार है, सॉल्टेक डिजाइन लैब्स एहमदाबाद, धुरीन पॉंज परीदाबाद, गोरहंप एग्रो वेंच्वर्टर्स कांडवाल विलिज उप्राखन, गौडा टॉर्गेरसन हुमेंगी बिल्डिंग सिस्टम इंडिया गुर भर भारत बनाने के लिए प्रोध्योगी की और इनुवेशन को बढ़ावा दे। प्रधानमंत्री जी के विशन 2022 तक सब के लिए आवास की दिशा में प्रधानमंत्री आवास योजना शेहरी ने गत पांच वर्षों में उलेक निये सफलता प्राप्त की है। शहरी गरीबों के लिए एक करोड से जादा गर स्विकृत हो चुके है। शहर के मद्दमबर के लिए भी पहली बार गर खरिद्य के लिए मदद की जा रही है। राज्यों, संग राज्य क्षेतरों, शहरी स्थानिय निकायों एवं लाभार्थियों द्वारा इस योजना की उपलब्धी में दिये गए महत्वपून योगदान को सम्मानित वप्रोट साहित करने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पुरसकार शुरू किया अपनाई गई बेस्ट प्राक्टिस और इनोवेशन की विभिन श्रेणियों में विशेश पुरसकार दिये जा रहे हैं। जेता इस प्रकार हैं। लाभार्थियों ने भी अपने आवासों का उत्तम निर्मार किया है और इस्थानिय संस्कृती वपरंपराओं के अनुसार उन्हें सजा कर अपनी भावनाओं को प्रकट किया है। इसके लिए तेश भर्द के लाभार्थियों को पुरसकृत किया जा रहा है। हिट भारकों एवमलाभार्थियों के सहयोग से वर्ष दो हजार पाइस तक सब के लिए आवास के संकल्प को सिध्धी तक पहुचाने के लिए हम पून विश्वास के साथ अग्रिसर हैं। नवस्कार। त्रिमान विजयरुपानी जी, तमिलनाडू के मुख्यमंत्री थिरुई के पनलानी स्वामी जी, आंधर प्रदेश के मुख्यमंत्री सिवाईएस जगनमोहन रेडी जी, कारकम में उपस्थित्थ सभी आदरणीय गवणर महोदय, उपस्थित्थ अन्य सभी महानुभाव, भाईयों और भेनों आप सभी को सभी देशवाच्यों को 2021 की बहुत बहुत शुब कामना है अनेक अनेक मंगल कामना है आज नई उर्जा के साथ नए संकल्पों के साथ और नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए तेज गती से आगे बढ़ने का आज शुबहरंब है आज गरीबों के लिए मद्यमबर के लिए घर बनाने के लिए नई टेकनोलोजी देश को मिल रही है तकनीकी भाषा में आप इसे लाइट हाउस प्रोजेक्ट कहते हैं मैं मानता हूँ ये छे प्रोजेक्ट बाकई लाइट हाउस प्रकास स्तंब की तरह है ये छे लाइट हाउस प्रोजेक्ट देश में हाउसिंग कंस्रक्शन को नई दिशा दिखाएंगे देश के पुर्व पस्चीम उत्तर दक्षिन हर क्षेत्र से राज्यों का इस अभ्यान में जुटना कोपरेटिव फेडररिज्म के हमारी भावना को और मजबूत कर रहा है साथियों ये लाइट हाउस प्रजेक्ट अब देश के काम करने के तोर तरीकों का भी एक उत्तम उदाहरन है हमें इसके पीछे जो बड़े विजन को भी समझना हुगा एक समय में आवास योजनाएं केंद्र सरकारों की प्राथ्विक्ता में उतनी नहीं थी जितनी होनी चाहिए सरकार घर निर्मान की बारिक्यों और क्वालिटी पर नहीं जाती थी लेकिन हमें पता है बीना काम के विस्तार में ये जो बड़लाव किये गए हैं अगर ये बड़लाव न होते कितना कठीर होता आज देश ने एक अलग एप्रोच चुनी है एक अलग मार्ग अपनाया है साथियों हमारे हाँ ऐसी कई चीजे हैं जो प्रक्रिया में बड़लाव किये बिना ऐसे ही निरंतर चलती जाती है हाउसिंग से जुड़ा मामला भी बिल्कुल ऐसा ही रहा है हमने इसको बदलने की ठानी हमारे देश को बहतर टेक्नलोजी क्यों नहीं मिलनी चाहिए हमारे गरीब को लंबे समय तक ठीक रहने वाले घर क्यों नहीं मिलने चाहिए हम जो घर मनाते हैं वो तेजी से पूरे क्यों नहीं हो सरकार के मंत्रालों के लिए यह जरूरी है कि वो बड़े और सुस्त स्ट्रक्चर जैसे नहीं हो बलकि स्टार्ट अप की तरह चुस्त भी हो और दुरस्त भी होने चाहिए इसके लिए हमने ग्लोबल हाउसिंग टकलोलोजी चैलेंज का आयोजिन किया और दुनिया भर की अग्रणी कमपनियों को हिंदुस्तान में निमंत्रित किया मुझे खुशी है कि दुनिया भर की 50 से जादा इनोवेटिव कंस्ट्रक्शन टकलोलोजी जे इस समारों में हिस्सा लिया इस परदा में हिस्सा लिया इस ग्लोबल चैलेंग से हमें नई टकनलोजी को लेकर इनोवेट और इंक्यूबेट करने का स्कोप मिला है इसी प्रक्रिया के अगले चरण में अब आज से अलग-अलग साइट्स पर छे लाइट हाउस प्रोजेक्ट का काम शुरू हो रहा है यह लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स आदूनिक टकनलोजी और इनोवेटिव प्रोसेस से बनेंगे इसमें इन्फास्रेक्टर का टाइम कम होगा इसमें कंस्रक्शन का कंस्रक्शन का टाइम कम होगा और गरीबों को जादा रेजिलियन एफ़र्डिवल और कमफिटिबल गर तयार होगी जो एक्सपर्स हैं उन्हें तो इसके बारे में पता है लेकिन देश वाज़ियों को भी इनके बारे में जानना जरूरी है क्योंकि आज ये टेक्नलोजी एक शहर में इस्तिमाल हो रही है कल को इनीक अविस्तार पूरे देश में किया जा सकता है साथियों इन्दोर में जो गर बन रहे हैं वो उनमें इन्ट और गारे की दिवारे नहीं होगी बलकी प्री फब्रीकेटेड सेंड़िच पैनल सिस्टिम इसमें इस्तिमाल होगा राजकोट में टनल के जरिये मोनोलिथिक कॉंक्रिक कंस्रक्शन इस टेकनोलोजी का उप्योग करेंगे फ्रांस की इस टेकनोलोजी से हमें गती भी मिलेगी और घर आपदाओं को जेलने में ज़्यादा सक्षम भी बनेगा चेन्नई में अमेरिका और फिन्लेंड की प्री कास्ट कॉंक्रिट सिस्टिम का उप्योग करेंगे जिससे घर तेजी से भी बनेगा और सस्ता भी होगा रांची में जर्मनी के 3D कंस्रक्शन सिस्टिम से घर बनाएंगे इसमें हर कमरा अलग से बनेगा और फिर पूरे स्ट्रक्शर को वैसे ही जोड़ा जाएगा जैसे लेगो ब्लॉक्स के खिलोनों को जोड़ते हैं अगर तला में न्यूजिलेंड की स्टील फ्रेम से जुड़ी टेक्नोलोजी से घर बनाए जा रहे है जहां भूकम का खत्रा जादा होता है वहां ऐसे घर बहतर होते हैं लखनाओ में केनेडा की टेक्नोलोजी यूज कर रहे हैं जिसमें प्लस्तर और पैंट की जरू नहीं पड़ेगी और इसमें पहले से तैयार पूरी दिवारों का उप्योग किया जाएगा इससे घर और तेजी से बनेंगे हर लोकेशन पर बारा महिनों में हजार घर बनाए जाएंगे एक साल में हजार घर इसका मतलब यह हुआ कि प्रती दीन धाई से तीन घर बनानी की एवरेज आएगी एक महिने में करीब करीब नब्बे सो मकान बनेंगे और साल भर में एक हजार मकान बनाने का लक्ष है अगली 26 जन्यवारी के पहले इस काम में यह सफलता पाने का इरादा है साथियों यह प्रोजेक्ट एक प्रकार से इंक्यूबेशन सेंटर्स ही होंगे जिससे हमारे प्लानर्स, आर्किटेक्ट्स, एंजीनियर्स और स्टूडन्स शीख पाएंगे और नई टेकनोलोजी एक्सपरिमेंट कर पाएंगे मैं देश भर की इस प्रकार की सभी उनिवर्सिटिक से आगर करता हूँ कि इस फिल्ड में जुड़े हुए आपके प्रोफेसर्स, आपकी फैकल्टी, आपके स्टूडन्स दस-दस, पंद्रा-पंद्रा के ग्रूप बनाएं, एक-एक विक के लिए इन छे स्थाइट पर रहने के लिए चले जाएं, पूरी तरह उसका अध्यान करें, वहां की सरकारे भी उनको मदद करें, और एक प्रकार से देश भरकी हमारी उनिवर्सिति के लोग, ये जो पाइलोट प्रोजेक्ट हो रहे हैं, एक प्रकार से इंक्यूबेटर हो रहे हैं, वहां जाकर के टेक्नोलोजी, और मैं ये चाहूंगा, कि हमें आग बन करके किसी टेक्नोलोजी की अड़ोप करने की देखें, और फिर हमारे देश की जरूरत के हिसाब से, हमारे देश के संसाधनों के हिसाब से, हमारे देश की रिक्वार्मेंट के हिसाब से, हम इस टेक्नोलोजी का शेप बदल सकते हैं क्या, उसकी activity बदल सकते हैं क्या, उसकी performance level को बदल सकते हैं क्या, मैं पक्का मानता हमारे देश के नवजवान ये देखेंगे उसमें जरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कुछ नयापन जुड़ेंगे और सच मुझ मैं देश एक नई दिशा में तेज गती से आगे बढ़ेगा इसे के साथ साथ गर बनाने से जुड़े लोगों को नई टेक्नलोजी से डिसोर्स डेवलप्मेंट, स्कील डेवलप्मेंट इसको साइमेंटेनियों शुरू किया है। ओनलाइन आप पढ़ सकते हैं इस नई टेक्नलोजी को समझ सकते हैं आप एक्जाम दे करके सर्डिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। यह इसलिए किया जा रहा है ताकि देश वा आउसिंग टेक्नलोजी से जूड़ी रीसर्च और स्टार्ट अप्स को प्रमोट करने के लिए आशा इंडिया प्रोग्रेम चलाए जा रहा है। इसके माध्यम से भारत में ही 21 सदी के घरों के निर्मार की नई और सस्ती टेक्नलोजी विक्सित की जाएगी। इस अभ्यान के तहट पांच सर्वस्रेश टेक्निकों को चैन भी किया गया है। अभी मुझे बहतरीन कंस्ट्रक्शन टेक्नलोजी पर आधारित किताब और आउनलाइन सेटिफिकेट कोर्स नवरिती इससे जुड़ी पुस्तकों के विमोचन का भी अउशन मिला। इन से जुड़ी सभी साथियों को भी इस एक प्रकारते होलिस्टिक एप्रोच के लिए मैं सभी साथियों को बहुत बढ़ाई देता हूं। साथियों शहर में रहने वाले गरीब हो या फिर मद्यमबर के उन सबसे और इन सब का एक सबसे बड़ा सपना क्या होता है। हर किसी का सपना होता है अपना घर किसी को भी पुशिए उसके मन में होता है यह गर बना ले बच्चों को जिनदी अच्छी चली जाएगी। वो घर जिसमें उनकी खुशियां जुड़ी होती हैं, सुख दुख जुड़े होते हैं, बच्चों की परवरिश जुड़ी होती हैं, मुश्किल के सबाएं एक गारंटी भी जुड़ी होती हैं कि चलो कुछ नहीं है तो यह अपना घर तो हई है। लेकिन बीते वर्षों में अपने घर को लेकर लोकों का भरोसा तूटता जा रहा था। जीवन भर की पूंजी लगा कर गर खरीत तो लिया, पैसे तो जमा कर दिये, लेकिन गर कागज पर ही रहता था, घर मिल जाएगा, इसका भरोसा नहीं रह गया था। कमाई होने के बावजूद भी अपनी जरूरत भर का घर खरीत पाएंगे, इसका भरोसा भी डगबगा गया था। क्योंकि कीमत इतनी जादा हो गई थी, एक और भरोसा जो टूट गया था, वो यह कि क्या कानून हमारे साथ देगा की नहीं देगा। अगर बिल्डर के साथ को जगड़ा हो गया, मुसिमत आ गई, तो यह भी एक चिंता का विशह था। हाउसिंग सेक्टर की यह स्थीती हो गई थी, कि किसी गड़बड़ी की स्थीती में सामान्य व्यक्ति को यह भरोसा ही नहीं था, कि कानून उसके साथ खड़ा होगा। और साथियों इन सब से वो किसी तरह निपड़कर आगे बढ़ना भी चाहता था, तो बैंक की उची ब्याच, कर्ज मिलने में होने वाली मुश्किले हैं, उसके और इन सपनों को फिर एक बार नीचे पस्त कर देती थी। आज मुझे संतोष है कि बीते छे वर्षों में देश में जो कड़म उठाए गए हैं, उसने एक सामान्य मानवी का, खास करके मेहनत कस मध्यमबर्गी परिवार का, ये भरोसा लोटाया है कि उसका भी अपना घर हो सकता है, अपना मालिकी का घर हो सकता है। अपदेश का फोकस है गरीब और मध्यमबर्गी जर्रतों पर, अपदेश ने प्रात्फिक्ता दी है शहर में रहने वाले लोगों की संवेदनाओं को, उनकी भावनाओं को, प्रदान मंत्री आवास यूजना के तहट, शहरों में बहुती कम समय में लाखों गर बना कर दि यह जा चुके हैं, लाखों गरों के निर्मार का काम जारी भी है, सातियों, अगर हम पी एम आवास यूजना के तहट बनाए गए, लाखों गरों के काम पर नज़र डाले, तो उसमें इनोवेशन और इंप्लिमेंटेशन दोनों पर फोकस मिलेगा, बिल्डिंग मट्रियल्स में स्थानिय जरुतों और घर के मालिक की अपेशाओं के अनुसार इनोवेशन नज़र आएगा, घर के साथ साथ दूसरी यूजनाओं को भी एक पैकेज के रूप में इससे जोड़ा गया है, इससे जो गरीब को घर मिल रहा है, उसमें पानी, बिजली, गैस, ऐसी जो उसकी आवशक सुविदाएं हैं, ऐसी अनेख सुविदाएं सुनिश्चित की जा रही हैं, इतना ही नहीं, पार दर्शिता सुनिश्चित करने के लिए हर गर की जीयो टेकिंग की जा रही है, जियो टेकिंग के कारण हर चीज़ का पता चलता है इसमें भी टेकनोलोजी का पूरा इस्तवाल किया जा रहा है गर निर्मान के हर स्टेज की तश्वीर वेब साइट पर अपलोड करनी पड़ती है गर बनाने के लिए जो सरकारी मदद है वो सीधे लाबार्दी के बैंक खाते में बेजी जाती है और मैं राज्यो का भी आभार व्यक्त करूंगा क्योंकि इसमें वो भी बहुत सक्रियता से साथ चल रहे हैं आज कई राज्यो को इसके लिए सम्मानित करने का भी मुझे सौभागी मिला है मैं इस राज्यो को जो विजय हुए हैं जो आगे बढ़ने के लिए मादान में आये हैं उन सभी राज्यो को विशेस रुप से बढ़ाई देता हूँ साथियों सरकार के प्रयासों का बहुत बड़ा लाब शहरों में रहने वाले मद्यंबर को हो रहा है मद्यंबर को अपने पहले घर के लिए एकताय राज्शी के होमलोन पर ब्याज में छूट दी जा रही है अभी कोरोना संकट के दौरान भी सरकार ने होमलोन पर ब्याज में छूट की विशेश योजना शुड़ू की मद्यंबर के साथियों के जो घर बरसों से अधूरे पड़े थे उनके लिए पचीस हजार करोड रुपिय का विशेश फंड भी बनाया गया है साथियों इन सारे फैंसलों के साथ ही लोगों के पास अब रेरा जैसा कानून की शक्ती भी है रेरा ने लोगों में ये भरोसा लोटाया है कि जिस प्रोजेक्ट में वो पैसा लगा रहे हैं वो पूरा होगा उनका घर अब फसेगा नहीं आज देश में लगभग साथ हजार रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स रेरा के तहत रेजिस्टर है इस कानून के तहट हजारों सिकायतों का निप्टारा किया जा चुका है यानि हजारों परिवारों को उनका घर मिलने में मदद मिली है साथियों हाउसिंग फॉर आल यानि सबके लिए घर इस लक्ष की प्राप्ति के लिए जो चौत तरफा काम किया जा रहा है वो करोडों गरीबों और मद्यमबर्ग परिवारों के जीवन में बड़े परिवरतन ला रहा है यह गर गरीबों के आत्म विश्वात को बढ़ा रहे हैं यह गर देश के यूओं के सामर्त को बढ़ा रहे हैं इन घरों की चाबी से कई द्वार एक साथ खुल रहे हैं जब किसी को घर की चाबी मिलती है न तब और दरवाजा या चार दिवार इतना तक नहीं होता है जब घर की चावी हाथ आती है तो एक सम्मान पूर्ण जीवन का द्वार खुल जाता है एक सुरक्षित भविश्य का द्वार खुलता है जब घर के मकान के मालिकी का हक आजाता है दीचा वचा भी मिलती है तब बच्चत का भी द्वार खुलता है अपने जीवन के विस्तार का द्वार खुलता है 25 लोगों बीच में समाज में ज्याती में विरादरी में एक नई पहचान का द्वार खुल जाता है एक सम्मान का भावर लोटा आता है आत्म विश्वास पनपता है ये चाबी लोगों के विकास का उनकी प्रगति का द्वार भी खुल रही है इतना ही नहीं ये चाबी भले ही दरवाजे की चाबी होगी लेकिन वो दिमाग के भी वो ताले खुल देती है जो नए सपने संजोने लग जाता है नए संकल प्रसकी वर बढ़ चलता है और जीवन में कुछ करने के सपने नए तरीके से बुनने लग जाता है इस चाबी की इतनी ताकत होती है साथियों पिछले साल कोरोना संक्र के दोरान ही एक और बड़ा कदम भी उठाया गया है ये कदम है एफ़रेबल रेंटल हाउसिंग कॉंप्लेक्स ये योजना इस योजना का लक्ष हमारे वो स्रमिक साथी है जो एक राज्य से दूसरे राज्य में या फिर गाउं से शहर आते हैं कोरोना के पहले तो हमने देखा था कि कुछ जगा से अन्य राज्य से आये लोगों के लिए अनाप सनाप कभी कभी बाते बोली जाती है उनको अपमानित किया जाता था लेकिन कोरोना के समय सारे मदूर अपने अपने यहां वापिस गए तो बाकियों को पता चला कि इनके बिना जिन्दगी जीना कितना मुश्किल है कारोबार चलाना कितना मुश्किल है उद्योग धंदे चलाना कितना मुश्किल है और हाथ पैर जोड़ करके लोग लगे वापिस आओ वापिस आओ कोरोना ने हमारे स्रमीकों के सामर्थे को सम्मा को जो लोग स्विकार नहीं करते थे उनको स्विकार करने के लिए मजबूर कर दिया हमने देखा है कि शहरों में हमारे इन स्रमीक बंदूं को उचीत किराये पर मकान उपलब्द नहीं हो पाते इसके कारण छोटे-छोटे कमल में बड़ी संख्या में स्रमीकों को रहना है इन जगों पर पानी बिजली ट्वालेट से लेकर अस्वच्छता इस ऐसी अनेक समस्याय भरी पड़ी रहती है राष्ट की सेवा में अपना स्रम लगाने वाले ये सभी साथी गरीमा के साथ जीवन जीए ये भी हम सभी देश्वासियों का दाइत्व है इसी सोच के साथ सरकार उद्वोगों के साथ और दूसरे निवसकों के साथ मिलकर उचीत किराये वाले घरों का निर्मान करने पर बल दे रही है कोशिश ये भी है कि आवास उसी इलाके में हो जहां वो काम करते हैं साथियों रियल एस्टेट सेक्टर को प्रोचसाहिक करने के लिए भी निरंतर निर्णे लिए जा रहे हैं खरीदारों में उत्सा बढ़ाने के लिए घरों पर लगने वाले टैस्ट को भी बहुत कम किया जा रहा है सस्ते घरों पर जो टैक्स पहले आठ परसंट लगा करता था वो अब सिर्फ एक परसंट है वहीं सामान्य घरों पर लगने वाले बारा परसंट एक्स की जगह अब सिर्फ पांच प्रतिशत जिये जा रहा है सरकार ने इस सेक्टर को इनफास ट्रक्चर की भी माननेता दी हैं ताकि उन्हें सस्ती दरों पर कर्ज मिल सके साथियों बीते सानों में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं उसमें कंस्ट्रक्शन परमिट को लेकर तीन साल में ही हमारी रेंकिंग एक सो पचासी से जिदी 27 पर आप पहुँची हैं कंस्ट्रक्शन से जूड़ी परमिशन के लिए ओनलाइन व्यवस्ता का विस्तार भी 2000 से जादा सहरों में हो चुका है अब इस नए साल में इसको देश भर के सभी शहरों में लागू करने के लिए हम सभी को मिलकर काम करना है साथियों इंफास्ट्रक्शर और कंस्ट्रक्शन पर होने वाला निवेश और विशेश कर हाउसिंग सेक्टर पर किया जा रहा खर्च अर्थ व्यावस्ता में फोर्स मल्टिप्लायर का काम करता है इतनी बड़ी मात्रा में स्टील का लगना सीमेंट का लगना कंस्ट्रक्शन बट्रियल का लगना पूरे सेक्टर को गती देता है इससे डिमांड तो बढ़ती है रोजगार के भी नए अवसर मनते हैं देश का रियल एस्टेट सेक्टर निरंतर मजबूत हो इसके लिए सरकार की कोशिश लगातार जारी है मुझे विश्वात है कि हाउसिंग फर आल का सपना जरूर पूरा होगा गावों में भी इन वर्षों में दो करोड घर बनाए जा चुके हैं इस वर्ष हमें गावों में बन रहे गरों में भी और तेजी लानी हैं शहरों में इस नई टेक्नलोजी की विस्तार से भी गरों के निर्माण और डिलिवरी दोनों में ही तेजी आएगी अपने देश को तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए हम सभी को तेज गती से चलना ही होगा मिलकर के चलना होगा निर्धारिक दिशा में चलना होगा लक्ष को ओजल होने देना नहीं है और चलते रहना है और इसके लिए तेज गती से फैसले भी लेने ही होंगे इसी संकल्प के साथ मैं आज आप सबको इस छे लाइट हाउस एक प्रकार से हमारे नई पीड़ी को हमारे टेक्नोलोजी और एंजिनियन के विद्यार्थियों के लिए यह सबसे ज़्यादा उप्योगी हो यह मेरा इच्छा रहेगी मैं चाहूँगा सभी उनिवर्सिटी इस फ्रकार के जो महातरए प्रोजेक होते हैं उसका और आयन करना चाहिए जाकर के देखना चाहिए कि कैसे हो रहा है डेक्नोलोजी मों प्योग कैसे होता है इसाप किदाब कैसे लगाए जाता है यह अपने आप में सिख्षा का बहुत बड़ा एक दायरा बन जाएगा और इसलिए मैं देश के सभी युवा इंजीनियरों को टेक्निशनों को विशेश रुप से नमंतर देता हूँ इस लाइट हाउस से जितनी लाइट वो ले सकते हैं ले और अपनी लाइट जितनी उसमे के लिए बहुत बहुत सुप कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद